हेलो फ्रेंड्स, आप सभी का हमारे इस यूट्यूब चैनल में स्वागत है। फ्रेंड्स, इस वीडियो में जो पढ़ने वाले हैं वो है Runge Kutta method. इससे प्रीवियस वीडियो में हमने जो पढ़ा था वो था Runge method, only Runge method से किस तरह क्वेश्चन सॉल्व करते हैं। इस वीडियो में पढ़ेंगे Runge Kutta method से किस तरह से क्वेश्चन सॉल्व करते हैं। और बेसिकली इस वीडियो में जो पढ़ना है, इसी वीडियो में हमने इसमें पढ़ना है Runge Kutta method का जो फोर्थ ऑर्डर मेथड है उससे किस तरह से क्वेश्चन सॉल्व करते हैं। इसे नेक्स्ट वीडियो में हम एक एग्जांपल लेंगे जिसमें Runge Kutta method से second order, third order and third fourth order, तीनों ऑर्डर से किस तरह से क्वेश्चन सॉल्व करते हैं ये हम नेक्स्ट वीडियो में आपको दिखाएंगे। तो ये है हमारे पास Runge Kutta method. Runge Kutta method are most accurate method. They do not require the computation of higher order derivative as in Taylor series method, rather they require evaluation of f x y. जैसे हमने पहले देखा था टेलर मेथड भी हमने पढ़ा था। टेलर मेथड में क्या था कि हम जो फंक्शन था उसके हम और डेरिवेटिव निकाल रहे थे, अलग-अलग डेरिवेटिव पे उसके पहले हम वैल्यू निकाल रहे थे, जैसे first derivative, second derivative, third derivative, इस तरह से डेरिवेटिव निकाल के उन पे हम वैल्यू पुट कर रहे थे और तब हम क्वेश्चन सॉल्व कर रहे थे। लेकिन रुंजे मेथड में, Runge Kutta method जो है इसमें हमें डेरिवेटिव निकालने की ज़रूरत नहीं पड़ती है। इसमें हम सिंपली जो फंक्शन है उसी पे हम अप्लाई करते हैं और सॉल्यूशन निकालते हैं। तो इस किस तरह से करते हैं तो ये देखते हैं। The fourth order Runge Kutta method is most commonly used and often refer to as Runge Kutta method only without any reference of the order. यानी जो Runge Kutta method जो होता है वो बेसिकली एक ऐसा मेथड है जिसको हम अगर Runge Kutta method बोलें या Runge Kutta method और फोर्थ ऑर्डर बोलें कोई फ़र्क नहीं पड़ता, क्योंकि जो फोर्थ ऑर्डर का जो मेथड है वो Runge Kutta method के नाम से भी जाना जाता है। कहीं भी अगर आपसे पूछा जाए कि कोई solve this question by Runge Kutta method, तो आपको Runge Kutta method जो मेथड है फोर्थ ऑर्डर के क्वेश्चन से सॉल्व करना है, क्योंकि जब हमारे पास कोई और ऑर्डर होगा तो वो स्पेसिफाई करेगा Runge Kutta method third order से सॉल्व करो, Runge Kutta method की फोर्थ ऑर्डर से सॉल्व करो, या Runge Kutta method के टू ऑर्डर से सॉल्व करो। बट जब सिंपली Runge Kutta method बोला है तो हमें Runge Kutta के फोर्थ मेथड ऑर्डर से सॉल्व करना है। तो इसमें to solve the differential equation, कोई इस तरह की डिफरेंशियल इक्वेशन होगी d y upon d x equal to f x y, जहाँ पे वाई एक्स जीरो बराबर वाई जीरो जो होगी एक इनिशियल कंडीशन होगी। By Runge Kutta method compute करते हैं हम Runge Kutta method के लिए पहले के वन कंप्यूट करते हैं। के वन जो होता है वो होता है h f x zero y zero, जहाँ पे एच जो होता है वो होता है हमारे पास, सपोज कि हमें वैल्यू निकालनी है, एक्स जीरो पे दिया हुआ है और x zero plus h, x one बराबर एक्स जीरो प्लस एच, इस पॉइंट पे हमें वैल्यू निकालनी है। तो उस कंडीशन में एच जो होता है बेसिकली एक्स वन और एक्स जीरो के बीच में जो डिफरेंस होता है वो होता है हमारे पास एच, और एच की वैल्यू जितनी कम होगी, जितनी छोटी होगी एच की वैल्यू, वो उतना ही एक्यूरेट आंसर देगा।
तो ये होगा के वन बराबर h f x zero plus sorry x zero y zero. K two जो होता है वो होता है h f x zero plus one by two h y zero plus one by two k one. जो के वन हमने यहाँ निकाला था उसमें y zero plus one by two k one put करना है। के थ्री जो होता है वो होता है h f x zero plus one by two h y zero plus one by two k three sorry k two, जो के टू यहाँ निकाला है उसका one by two. K four जो होता है h f x zero plus h and y zero plus k three, y zero plus k three. जब ये हम निकाल लेते हैं k one k two k three and k four जब हम निकाल लेते हैं तो उसके बाद हम के निकालते हैं। जो के होता है वो होता है के बराबर one upon six k one plus two k two plus two k three plus k four. तो के वन के जो होता है वो होता है हमारे पास, ये एक इंपॉर्टेंट पॉइंट है, ये याद रखना होता है हमें one by six k one plus two k two plus two k three plus k four. Then y बराबर वाई वन बराबर y x zero plus h जो देते हैं हम एक्स जीरो प्लस एच पे, वो वैल्यू जो होती है वो होती है y x zero plus sorry y zero plus k. वो वैल्यू जो होती है वो होती है y zero plus k. To compute y two, अब वाई टू कंप्यूट करने के लिए हम टू कंप्यूट वाई टू, तो वाई टू कंप्यूट करने के लिए हम क्या करते हैं, पहले जो के वन जो हमारे पास इनिशियल कंडीशन दी हुई थी, जो कि हमारे पास एक्स जीरो और वाई जीरो पे दी हुई थी हमारे पास x zero and y zero, जो कि गिवन कंडीशन दी हुई थी इन, अब हमने एक्स वन और y zero y one compute कर लिया। अब ये हमने कंप्यूट कर चुके हैं तो हम सपोज कर लेते हैं कि x one and y one जो है वो गिवन कंडीशन है। तो उस कंडीशन में हमारे पास फिर से हम के वन निकालते हैं, तो के वन जो हो जाता है वो हो जाता है h f x one y one. K two जो हो जाता है वो हो जाता है हमारे पास h f x one plus h by two and y one plus k one by two, ये हमारे पास आ जाता है। उसके बाद हम के थ्री निकालते हैं, तो के थ्री जो होता है वो हो जाता है h f x one plus h by two and y one plus k two by two. And उसके बाद के फोर निकालते हैं तो वो हो जाता है h f x one plus h and y one plus k three. ये सारी वैल्यूज हम निकालते हैं। तो ये वैल्यू निकालने के बाद हम के की वैल्यू निकालते हैं। जो के की वैल्यू जो होती है वो होती है one upon six k one plus two k two plus two k three plus k four. जब ये वैल्यू हम निकाल देते हैं तो उसके बाद हम y एट टू पे निकालते हैं, एक्स टू पे। बेसिकली एक्स टू क्या है हमारे पास, एक्स टू जो होता है वो होता है एक्स वन प्लस एच, तो ये हो जाएगा वाई एट एक्स टू बराबर जो होता है वो होता है वाई एट एक्स वन जो हमने निकाला था प्लस के। ये वैल्यू हमारे पास वाई एट एक्स टू पे वैल्यू दे देता है। तो इस तरह से हम क्वेश्चन को सॉल्व करते हैं। अब एक हम एग्जांपल लेते हैं और उसमें हम देखते हैं किस तरह से क्वेश्चन सॉल्व कर सकते हैं। एग्जाम्पल है हमारे पास, use Runge method, sorry use Runge Kutta method to find y when x बराबर 1.2 in the step size of 0.1 given that dy upon dx equal to x square plus y square and y at 1 पे दिया हुआ है हमारे पास 1.5। तो इसको सॉल्व करते हैं। हेयर एफ एक्स वाई बराबर जो दिया हुआ है हमारे पास क्या हुआ है, फंक्शन जो है हमारे पास x square plus y square दिया हुआ है, एच जो दिया हुआ है 0.1 दिया हुआ है। We first compute y point y at 1.1 and then compute y at 1.2। Basically पहले हम कंप्यूट करेंगे y जो x zero plus h, x zero क्या दिया वन प्लस जीरो पॉइंट वन, तो ये हो जाएगा 1.1। तो पहले हमें y 1.1 कंप्यूट करना होगा, उसके बाद हम जब ये दिया ये कंप्यूट कर लेंगे उसके बाद हम कर-, करेंगे y at x zero plus two h, या हम कहें y at x zero plus h plus h, तो ये हो जाएगा y at x one plus h, क्योंकि एक्स जीरो प्लस एच क्या था, एक्स वन था हमारे पास, तो ये हो जाएगा एक्स वन प्लस एच। उसके बाद हम ये कंप्यूट करेंगे। For y one point one we have x zero बराबर जो
ਸਾਡਾ ਮਹੀਨਾ ਸੁੱਖ ਦਾ, ਤਕੜਾ ਸੁੱਖ ਸ਼ਾਂਤੀ ਹੋਵੇ,
एक्स जीरो जो है वो है वन एंड वाई जीरो जो है वो है 1.5।
ਤਕੜਾ ਵੈਸ਼ਾਖੀ ਵੀ
अब हम के वन कंप्यूट करते हैं, तो के वन जो है वो हो जाएगा h f x zero y zero. तो एच क्या था हमारे पास जो कि 0.1 था, एक्स जीरो क्या है वन एंड वाई जीरो है 1.5। ये वैल्यूज पुट की तो 0.1, 1 का स्क्वायर प्लस 1.5 का स्क्वायर, तो ये हो गया हमारे पास 0.325।
ਤਕੜਾ ਸੁੱਖ ਸ਼ਾਂਤੀ ਦੀ ਹੋਵੇ।
इसको सॉल्व किया तो 0.325 आ जाएगा। उसके बाद के टू निकालते हैं, तो के टू जो है वो है h f x zero plus h y two y zero plus one by two k one, तो ये हो गया 0.1 और ये हो गया हमारे पास f one plus zero point one upon two and one point five plus one upon two into zero point three two five, जो कि के वन जो आया था हमारे पास three point zero point three two five आया था, ये हो गया हमा-, हमारे पास। तो ये हो गया 0.1, तो बाहर है ही एफ वन पॉइंट जीरो फाइव, जो इसको सॉल्व किया, जब इसको सॉल्व करेंगे तो आ जाएगा 1.6625। तब इस पर हम वैल्यू निकालते हैं, जैसे इसमें निकाली थी हमें Basically x square plus y square में वैल्यू पुट करके निकालेंगे और जीरो पॉइंट वन से मल्टीप्लाई करेंगे तो ये आ जाएगा zero point three eight six six. तो ये हो गया हमारे पास। अब हमारे पास के थ्री, के थ्री निकालते हैं तो के थ्री जो है वो हो जाएगा h f x zero plus h y two and y zero plus one by two k two. तो ये हो गया जीरो पॉइंट वन, जो x zero plus h y two जो था वो था वन पॉइंट जीरो फाइव और ये हमारे पास वाई जीरो जो था वन पॉइंट फाइव दिया हुआ था, one upon two into zero point three eight six six जो कि के टू की वैल्यू थी, ये वैल्यू पुट, पुट की और जो ये आ गया हमारे पास zero point one, one point zero five का square and one point six nine three three का स्क्वायर, तो ये आ जाएगा हमारे पास zero point three nine six nine. उसके बाद के फोर निकालते हैं तो के फोर निकालेंगे तो ये हो जाएगा h f x zero plus h and y zero plus k, तो ये होगा zero point one f x zero plus h जो one plus zero point one and one point five plus और जो के थ्री आया था zero, zero point three nine six nine जो कि थ्री ये आ गया हमारे पास। ये वैल्यू पुट की इस इक्वेशन में x square plus y square में, तो यहाँ से सॉल्व करने पे हमारे पास ये आ गया zero point four eight zero eight. तो यहाँ से हम वाई वन निकाल सकते हैं, वाई वन जो हो जाएगा y x zero plus h जो कि हो गया y zero plus one upon six k one plus two k two plus two k three plus k four. तो के वन की वैल्यू, के टू की वैल्यू, के थ्री की वैल्यू, के फोर की वैल्यू ये सारी हमारे पास है। के वन की वैल्यू जो आई थी ये आई थी हमारे पास, के टू की वैल्यू ये आई थी, के थ्री की वैल्यू ये आई थी एंड के फोर की वैल्यू ये आई थी हमारे पास। ये सारी वैल्यू इसमें पुट की और पुट करने के बाद जब सॉल्व किया तो हमारे पास आ गया वाई एट वन पॉइंट वन पे ये वैल्यू, वाई की वैल्यू जो है वो वन पॉइंट वन पे ये आ चुकी है। अब हमें निकालना है वाई एट वन पॉइंट टू पे वैल्यू। तो वाई एट वन पॉइंट टू पे निकालने के लिए हमारे पास एक्स वन जो है वो वन पॉइंट वन हो गया हमारे पास और वाई वन जो है वो हो गया हमारे पास one point eight nine five four जो कि वैल्यू अब अभी हमारे पास आई थी, जो कि हमने सॉल्व करने, करके निकाली थी। ये हो गया हमारे पास। तो ये हो गया के वन। अब दोबारा से के वन निकालना तो हो जाएगा h f x one y one, क्योंकि एक्स वन और वाई वन को हम as, as a given condition लेके चल रहे हैं। तो ये हो गया h x one y one बराबर zero point one f function at one point one and one point eight nine five four. तो इस जो फंक्शन था हमारे पास x square plus y square, इसमें वैल्यू पुट की, तो वैल्यू पुट करने पे और जीरो पॉइंट वन का मल्टीप्लाई करने पे आ जाएगा zero point four eight zero two. उसके बाद के टू निकालते हैं तो के टू जो हो जाएगा f x one plus one upon two h and y one plus one upon two k one, तो ये होगा zero point one f one point five two into one point three sorry two into one three five five. जब इसको हमने वाई वन जो था ये था हमारे पास वन अपॉन टू के वन, यानी वन अपॉन टू इसको टू से डिवाइड करके जब ऐड किया इसमें तो ये आ जाएगा हमारे पास two point one three five five. और इस पर जब हम वैल्यू निकालेंगे तो ये आ जाएगा हमारे पास zero point five eight eight two, जो मतलब फंक्शन की वैल्यू निकालेंगे उसके बाद जीरो पॉइंट वन का मल्टीप्लाई करेंगे।
उसके बाद हम के थ्री की वैल्यू निकालते हैं। के थ्री क्या था हमारे पास, X one plus one upon two H and Y one plus one upon two K two, तो ये होगा zero point one F one point one five and ये जब इसको हम solve किया तो ये आ जाएगा हमारे पास वाई वन की वैल्यू जो कि हमारे पास गिवन थी, ये, ये हमने मानी थी कि ये गिवन है इस बार one point eight nine five four और उसमें one plus one upon two K two, जब वन अपॉन टू और के टू जो ये था, था इसको solve किया हमने तो solve करने पर आएगा zero point six one one six. और एफ फोर को हमने जब निकाला तो एफ फोर बराबर होगा F X one plus H and Y one plus K three, तो ये होगा zero point one F one point two and two point five zero seven zero. तो इसको जब हमने solve किया तो हमारे पास ये आ गया zero point seven seven two five. तब हमारे पास अब K one K two K three K four की वैल्यू आ चुकी है। के वन की वैल्यू ये रही हमारे पास, के टू की वैल्यू ये रही, के थ्री की ये रही, के फोर की ये रही। तो हमारे पास वाई टू बराबर के फोर बराबर आ गया, तो वाई टू बराबर क्या होता है, वो होता है एक्स वन प्लस एच या वाई वन प्लस के, जहाँ पे के जो होता है वो होता है हमारे पास ये वाली टर्म, तो one upon six K one plus two K two plus two K three plus K K four value put की इसमें हमने, तो हमारे पास वैल्यू पुट करने पर वाई एट वन पॉइंट टू पे आ गए one point eight nine five four, तो वाई वन की वैल्यू थी और ये वन पॉइंट सिक्स और ये वैल्यू सारी पुट करके K one K two K three की वैल्यू पुट करके हमारे पास जो फाइनल वैल्यू आई वो आ गई हमारे पास वाई एट वन पॉइंट टू पे two point five zero four one, जो कि हमारा करेक्ट आंसर है। फ्रेंड्स नेक्स्ट वीडियो में हम Runge Kutta method के first third order, second order, third order and fourth order से किस तरह से क्वेश्चन solve करते हैं और उनमें से कौन सा सॉल्यूशन ज़्यादा अप्रोक्सीमेट होता है वो सब हम देखेंगे। Thank you friend.